जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सभी एक्सपेक्ट भी उन्हीं से करते हैं। सो ओवरबर्डन देखकर अपसेट मत होइए, उसे चैलेंज के तौर पर एक्सेप्ट कीजिए। Hello, my name is Subhalakshmi Goswami and welcome to my channel intimate view point. आज का टॉपिक english है। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं english के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ। english हम सभी के लाइफ में एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक भी। हम सभी लोग english बात करना चाहते हैं, english सीखना चाहते हैं। वैसे तो english पढ़ना और english लिखना दोनों आसान है, बट कॉम्प्लिकेशंस कब अराइज होती है? जब हम english में कुछ कहना चाहते हैं। सडनली अगर हमें english में कुछ बोलना पड़े, दो शब्द कहना पड़े, तो हमारे अंदर से वर्ड्स ही गायब हो जाते हैं और ना ही हम सेंटेंस भी फॉर्म कर पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसके दो रीज़न हैं। सबसे पहला रीज़न ये है कि हम इसे कभी घर पर प्रैक्टिस ही नहीं करते हैं और दूसरा, हम कभी कोशिश भी नहीं करते। किसी भी चीज़ को सीखने के लिए ये दोनों कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इन दोनों कंडीशंस को अप्लाई करके हम किसी भी चीज़ को सीख सकते हैं। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आज के इस वीडियो से आप इंस्टेंटली दो दिन के अंदर english सीख जाएंगे, बट आज के इस वीडियो में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हम अपने daily life में यूज़ करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए इसके इस वर्ड से रिलेटेड मैं कुछ सेंटेंस भी बताऊंगी जिससे आपको इसे समझने में हेल्प मिलेगी। So let's get started. जो वर्ड्स मैं आप लोग के लिए लाई हूँ उनमें से पहला वर्ड है often, O F T E N. इसमें टी साइलेंट होता है, इसे हम प्रोनाउंस करते हैं ऑफन, जिसका अर्थ होता है अक्सर। हम इसे सेंटेंस में ऑफन और टाइम दोनों को ऐड करके ऑफन टाइम के रूप में भी यूज़ करते हैं। दूसरा वर्ड है क्रूशियल। क्रूशियल वर्ड हम लोग जनरली न्यूज़ में सुनते हैं, जिसका मीनिंग हमें पता नहीं होता और जिसके वजह से हम इसे सही जगह पर यूज़ भी नहीं कर पाते। ये क्रूशियल का मतलब होता है महत्वपूर्ण। थर्ड वर्ड है हार्डशिप। हार्डशिप का मतलब होता है कठिनाई। फोर्थ वर्ड है इंक्लिनेशन, मतलब झुकाव। झुकाव वर्ड हम लोग अपने daily life में हमेशा यूज़ करते हैं, लेकिन उसका english इंक्लिनेशन होता है, ये भी हमें पता नहीं होता, जिसके वजह से इसका english हम कभी यूज़ ही नहीं करते। फिफ्थ वर्ड है एफोरिज्म, कहावत। कहावत वर्ड हम लोग देखिएगा अपने वर्ड में हमेशा अपने सेंटेंस में यूज़ करते हैं, लेकिन इसका english एफोरिज्म होता है। तो हिंदी के जगह हम एफोरिज्म यूज़ करके हम अपने english को इम्प्रूव कर सकते हैं। सिक्स्थ वर्ड है कैरेक्टरिस्टिक। कैरेक्टरिस्टिक का मतलब होता है लक्षण या विशेषता। सेवेंथ वर्ड है बिलोंगिंगनेस, जिसका मतलब होता है अपनेपन। एट्थ वर्ड है स्टक या जैम, जिसे हम जैसे जिसे हम हिंदी में कहते हैं अटक गया। अटक गया इस वर्ड को हम लोग मोस्टली अपने हिंदी वर्ड में यूज़ तो करते हैं, हिंदी सेंटेंस में यूज़ तो करते हैं, बट इसका english स्टक होता है ये हम नहीं जानते हैं। तो जैम के जगह अगर हम स्टक यूज़ करें तो हमारा english जो है इम्प्रूव्ड सिम करता है। नाइन्थ वर्ड है इंटायर, जिसका मतलब होता है संपूर्ण। और टेंथ वर्ड है लिबरल, का मतलब होता है उदार। तो चलिए अब हम इससे रिलेटेड कुछ सेंटेंस देखते हैं। अपने सेंटेंस में पहला वर्ड हम ले रहे हैं ऑफन। ऑफन में ऑफन को हम कैसे यूज़ करेंगे? जैसे मैं अक्सर वहाँ जाया करती हूँ। I often time use to go there. दूसरा सेंटेंस, मैं अक्सर उससे मिलती हूँ। I visit her often. Second जो वर्ड है वो है क्रूशियल। क्रूशियल वर्ड को हम किस प्रकार यूज़ करेंगे? जैसे ये इस चलचित्र, जिसे हम english में मूवी कहते हैं, ये इस मूवी या चलचित्र का महत्वपूर्ण हिस्सा है। This is the crucial part of this movie. यहाँ एक महत्वपूर्ण मामले पर बहस हो रही है। An important matter is being discussed here. Third word है हार्डशिप। हार्डशिप से हम कैसे, किस प्रकार हम सेंटेंस फॉर्म करेंगे? जैसे अभी मेरे जीवन में कठिनाई का दौर चल रहा है। In these days I am facing hardship in my life. गरीबों का जीवन कठिनाई भरा होता है। The life of poor people is full of hardship. Fourth word है इंक्लिनेशन। इंक्लिनेशन को हम किस प्रकार यूज़ करेंगे? जैसे उसका झुकाव फिल्मों पर ज़्यादा है। His inclination is strong over movie. मेरी अंग्रेज़ी के प्रति झुकाव ज़्यादा है। I have more inclination towards English. Fifth word है एफोरिज्म, मतलब कहावत। उससे हम इस प्रकार सेंटेंस बना सकते हैं, मुझे कहावतों में विश्वास नहीं है। I don't believe in aphorism. मुझे कहावतों द्वारा समझाने की कोशिश मत करो। Don't try to explain me by aphorism. Sixth word है कैरेक्टरिस्टिक, मतलब लक्षण या विशेषता।
जैसे इनमें जानवरों के लक्षण हैं। Animals characteristic is in him. इस कुत्ते में इंसानों के लक्षण हैं। A human characteristic is in this dog. Seventh word है बिलोंगिंगनेस, जिसका मतलब होता है अपनेपन। इस वर्ड को हम इस प्रकार अपने सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं, जैसे बच्चों को अपनेपन की अधिक आवश्यकता होती है। Children need more belongingness. दूसरा सेंटेंस, अपनेपन से ही दूसरों को जीता जा सकता है। Others can be won by belongingness only. Eighth word है स्टक, मतलब अटक गया। मैं ट्रैफिक जैम में अटक गया। I stuck in traffic jam. मेरा काम वहाँ अटका हुआ है। My work is stuck there. Ninth word है एंटायर, जिसका मतलब होता है संपूर्ण। उसे हम इस प्रकार यूज़ करेंगे। राष्ट्रीय त्यौहार संपूर्ण देश में मनाया जाता है। National festival is celebrated entire the country. संपूर्ण जगत इस मुश्किल का सामना कर रहा है। Entire world world is facing this problem. Last word है लिबरल, मतलब उदार। इस वर्ड को भी हम लोग अपने न्यूज़ चैनल में बहुत सुनते हैं। इससे भी हम लोग इस प्रकार यूज़ कर सकते हैं, जैसे उदार होना शिक्षितों का एक बड़ा गुण है। Being liberal is a big quality of educated person. दूसरा सेंटेंस है, न्याय कभी भी उदार नहीं होना चाहिए। Justice should never be liberal. तो ये थे कुछ वर्ड्स जो हम daily life में यूज़ करते हैं, बट हमें इनका मीनिंग मालूम नहीं होने के वजह से हम प्रॉपर प्लेस में यूज़ नहीं कर पाते। तो I hope कि आपको आज के वीडियो से कुछ हेल्प ज़रूर मिला होगा। इसके साथ ही हम आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।